डेली करंट न्यूज में इस वक्त की खबर है, आईएसए की पांचवी असेंबली का आयोजन। 17 से 20 अक्टूबर 2022 तक अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन यानी आईएसए की पांचवी सभा का आयोजन किया जाएगा। केंद्रीय ऊर्जा और नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री आर के सिंह की अध्यक्षता में यह आयोजन नई दिल्ली में किया जाएगा। इस असेंबली में ऊर्जा पहुंच, ऊर्जा सुरक्षा और ऊर्जा ट्रांजिशन के तीन प्रमुख महत्वपूर्ण बिंदुओं पर आईएसए की प्रमुख पहलों पर विचार किया जाएगा। इस बैठक में 109 सदस्य देशों के मंत्री, मिशन और प्रतिनिधि भाग लेंगे। इसमें सभी विकासशील सदस्य देशों को क्षमता निर्माण समर्थन तथा सभी सदस्य देशों को एनालिटिक्स और एडवोकेसी समर्थन पर भी चर्चा की जाएगी। इस पांचवी सभा से सौर ऊर्जा को बढ़ावा देने हेतु देशों के बीच अधिक आम सहमति बनने की उम्मीद है। पांचवी सभा के बाद तीन विश्लेषणात्मक रिपोर्ट्स भी लॉन्च की जाएंगी। ये हैं विश्व सौर प्रौद्योगिकी रिपोर्ट, विश्व सौर बाजार रिपोर्ट और विश्व सौर निवेश रिपोर्ट। आपको बता दें कि भारत अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का अध्यक्ष है। अब बात करें अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन यानी आईएसए असेंबली की, तो ये आईएसए का सर्वोच्च निर्णय लेने वाला निकाय है, जिसमें प्रत्येक सदस्य देश का प्रतिनिधित्व होता है। ये निकाय आईएसए के फ्रेमवर्क समझौते के कार्यान्वयन से संबंधित निर्णय लेता है और अपने उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु समन्वित कार्रवाई करता है। ये मंत्री स्तरीय बैठक है और वर्ष में एक बार आयोजित की जाती है। आईएसए की पहली असेंबली अक्टूबर 2018 में भारत के ग्रेटर नोएडा में, जबकि चौथी असेंबली अक्टूबर 2021 में वर्चुअल मोड में आयोजित की गई थी। इसमें सौर ऊर्जा स्थापित करने सहित अन्य गतिविधियों और कार्यक्रमों की समीक्षा की जाती है। अब बात करते हैं आईएसए यानी अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की, तो 2015 में पेरिस में कोप 21 के दौरान इसकी अवधारणा प्रस्तुत की गई थी। इसका सचिवालय भारत के गुरुग्राम में है। ये एक अंतर्राष्ट्रीय गठबंधन है जो दुनिया भर में ऊर्जा पहुंच और सुरक्षा में सुधारों हेतु सरकारों के साथ काम करता है। वर्तमान में 109 देश आईएसए फ्रेमवर्क समझौते के हस्ताक्षर करता हैं।